Good evening friends, my name is Raj और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Raj Technical Analysis. आज का डेट है 2 नवंबर 2021। आज हम लोग जिस शेयर के ऊपर बात कर रहे हैं वो है HDFC life. तो अगर आप इस शेयर पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो वीडियो आपके लिए है। क्या है इसके सपोर्ट लेवल और क्या है इसके रेजिस्टेंस लेवल। आप अगर कोई भी वीडियो के ऊपर, कोई भी शेयर के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूँ। HDFC life का जो मैं वीडियो बना रहा हूँ ये भी मैं अपने सब्सक्राइबर डिमांड पर ही बना रहा हूँ। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी यह है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूं और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूं। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी यह है कि मैं यहाँ पे हर Friday, Saturday, Sundays monthly preview बनाता हूँ। इससे जितने भी मेरे सब्सक्राइबर है अगर वो इन शेयर्स पे इन्वेस्ट कर रहे हैं या ट्रेड कर रहे हैं तो उनको हर महीने इन शेयर्स के सपोर्ट और रेजिस्टेंस अपडेट होते रहते हैं। और मेरे सपोर्ट और रेजिस्टेंस कितने काम करते हैं इसके लिए आप मेरे मंथली प्रीव्यूज के कोई भी 10 वीडियो निकाल के चेक कर सकते हैं। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करते हैं HDFC life की। आज की जो क्लोजिंग रही 2 नवंबर 2021 को, यह है 692.65। अगर आपने मेरे 2 लैक्स का जो मैंने सीरीज बनाया वो देखा रहेगा, ये मैंने लिया था 670 के प्राइस पे और बेचा 740 के अराउंड आसपास। अब क्यों लिया था और क्यों बेचा आप समझिए। वो सीरीज़ अगर आप देख रहे हैं वहाँ पे कितने सारे ऐसे शेयर है, जैसे आपने आरबीएल बैंक देखा, मैंने लास्ट टाइम भी जब वीडियो बनाया तब भी बोला 177 पे आप फिर से बाई कर सकते हो और आज देखिए उसने एक बार में सपोर्ट से रेजिस्टेंस लेवल तक वो पहुंच गया। बात करेंगे HDFC life की। आज की जो क्लोजिंग रही जैसे मैंने बताया 692.65, 52 वीक लो अगर आप इसका देखेंगे यह है फाइव एट्टी रुपीज़ थर्टी फाइव पैसे और 52 वीक हाई है इसका 775.65 पैसे। अब आप लोग गेस कीजिए क्या ये दिसंबर 2021, 22 और 23 तक 1000 तक टच करेगा या नहीं करेगा। आपको क्या लगता है मेरे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर बताना। साथ में बात करेंगे रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। एक साल का इसका अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट देखेंगे ये 17.41% है। 3 ईयर का ये रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट दिया है आपको 22.80% और 5 ईयर का है ये 14.89%। जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ अगर आप इन्वेस्टर हैं आप कोई भी प्राइस पे लीजिए, 5 साल, 10 साल, 15 साल अगर आप वेट करेंगे आपको अच्छे रिटर्न जरूर देगा। बट अगर आप ट्रेडिंग कर रहे हैं, शॉर्ट टाइम ट्रेडर है, तो आपको एक ही चीज़ करनी है, सपोर्ट पे बाई, रेजिस्टेंस पे सेल, सपोर्ट पे आने तक का वेट करना है। आपके पास वो पेशेंस लेवल होना चाहिए। पेशेंस लेवल के साथ मैंने आपको एक और भी टिप्स में बताया है कि अगर मार्केट में इतने सारे शेयर्स अवेलेबल हैं, आपने कोई शेयर सपोर्ट पे बाई किया, रेजिस्टेंस पे सेल किया, तो आप उसको वेट करो कि हाँ भाई ये कब सपोर्ट पे आएगा और दूसरा शेयर ढूंढिए जो सपोर्ट लेवल पे चल रहा है। सबसे आसान ट्रिक है अगर आप अच्छे से पैसा कमाना चाहते हैं। अब बात करेंगे कंपनी ओवरव्यू के बारे में। जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ कोई भी कंपनी हो प्लीज़ उस कंपनी की साइट पे जाइए, आपको पता चलना चाहिए कि वो कंपनी क्या प्रोडक्ट्स बनाती है, क्या सर्विसेज देती है, ताकि आप उसका एनालिसिस कर सके कि आगे आने वाले 5 साल, 10 साल, 15 साल में ये कंपनी कहाँ से कहाँ जा सकती है।
कैटेगरी अगर आप देखेंगे ये मिसकैलेनियस कैटेगरी में है, प्रोवाइडिंग लाइफ इंश्योरेंस सॉल्यूशन। सबको पता है HDFC Life जो सर्विसेज है कुछ ये लाइक ऐसे provide the following services like term insurance plans, savings plans, you ULIP plans, retirement and pension plans, health plans, child plans, combo plans, group insurance plans and POS plans. तो ये इंश्योरेंस क्या है, प्लान्स के अंदर क्या क्या आता है, ये मेरा मोटिव नहीं है। क्या सर्विसेज देता हूँ, क्या सर्विसेज देते हैं, ये मोटिव है। तो यहाँ पे इसके लिए मैंने सिर्फ इनका सर्विसेज आपको एक्सप्लेन किया है। और अगर आपको इसका डिटेल जानना है तो प्लीज़ इस कंपनी की साइट में जाइए, सारे इन्फॉर्मेशन आपको अवेलेबल है। अब आते हैं हमारे चैनल की यूएसपी की, जो है सपोर्ट और रेजिस्टेंस। आज के डेट पे इसका इंपॉर्टेंट जो सपोर्ट जोन है 650 का है, 675 सेकंड सपोर्ट, सिक्स सॉरी 700 है इसका सपोर्ट 3। रेजिस्टेंस ध्यान देना, रेजिस्टेंस भी है इसका 700, रेजिस्टेंस 2 है 725 एंड रेजिस्टेंस 3 है 750। अभी भी ये 200 डे ईएमए पे है, बट आरएसआई इसका 43 है और long term of course HDFC group का है। लॉन्ग टर्म अगर आप रखना चाहते हैं इस प्राइस पे भी, जैसे मैंने आपको बताया है, अगर आप इन्वेस्टर हैं आप कोई भी प्राइस पे ले सकते हैं। अगर आप इस प्राइस पे भी लेंगे 5 साल 10 साल 15 साल में ये आपको अच्छा खासा पैसा बना के ज़रूर देगा। अब ज़रा टेक्निकल चार्ट देखेंगे। अगर आप यहाँ पे देखेंगे ये चार्ट भी ऐसा ही है। अगर आप देखेंगे ये रहा इसका रेजिस्टेंस जोन, ये रहा इसका सपोर्ट जोन, ठीक है। आप, आपने अगर यहाँ पे एक चीज़ नोट किया, मैंने इसको बाई किया था सपोर्ट जोन पे और बेच दिया था ऑन टॉप। अगर लोग वहाँ पे कितने ऐसे वीडियोस बने थे जो बोले थे ब्रेकआउट दिया हज़ार जाएगा, दिवाली तक हज़ार जाएगा। आप देखिए ये कहाँ पे है और दिवाली के लिए सिर्फ 2 दिन बचे हैं। By the way happy Diwali to everyone जो भी ये वीडियोस देख रहे हैं। विश करता हूँ कि उनका ये साल बहुत अच्छा जाए ट्रेडिंग में। और यहाँ पे देखिए जो मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, शेयर जो है 80% शेयर जो मैंने आपको हमेशा बोला है सपोर्ट रेजिस्टेंस पे चलते हैं। अगर आप ये चीज़ फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली आपको प्रॉफिट होगा। अगर आपने यहाँ पे बाइंग करने की गलती की रेजिस्टेंस जोन में तो आपको करना पड़ता है वेट। अगर आप वो कर सकते हैं तो वो आप इन्वेस्टर हैं, अगर आप ट्रेडर हैं तो सपोर्ट और रेजिस्टेंस का यूज़ कीजिए और रेगुलरली पैसे बनाइए। जैसे मैं आपको हमेशा बोलता हूँ, मेरी वीडियो देखकर दिन का दस हज़ार बीस हज़ार नहीं बनेगा, बट आप 10 ट्रेड लेंगे तो 8 आपके फेवर में जाएगा। अगर जो भी मैंने स्टॉक मार्केट टिप्स की जो प्लेलिस्ट है आप उसे देखेंगे, जो भी मैंने कवर किया है, जो भी पॉइंट्स किया है, वो डिसिप्लिन अगर आपने फॉलो किया तो आपको प्रॉफिट होने से कोई नहीं रोक पाएगा। बट अगर आपने डिसिप्लिन तोड़ दिया तो आपको लॉस होने से कोई बचा नहीं सकता। उम्मीद करता हूं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। जैसे मैं आपको सपोर्ट करता हूं, सही सपोर्ट और रजिस्टेंस देकर, उस तरह आप भी मुझे सपोर्ट कीजिए। मेरे वीडियोस को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और आगे आपके फैमिली फ्रेंड्स पर फॉरवर्ड कीजिए जो लोग भी शेयर मार्केट में ट्रेडिंग कर रहे हैं या फिर इन्वेस्टिंग कर रहे हैं, ताकि ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन उन तक भी पहुँच सके। Thank you so much, have a nice day.